हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि सब बढ़िया होगा। क्या आप किसी ऐसे देश के बारे में जानते हैं जहां सह रियासत चलती हो और इस तरह का ये पूरी दुनिया में एकमात्र देश है? ये देश चार सौ अड़सठ किलोमीटर से भी कम एरिया में फैला है, जहां की जनसंख्या काफी कम है। इस देश की गिनती विश्व के सबसे छोटे देशों में की जाती है। इतना छोटा कि लंदन शहर के अंदर ये तीन बार फिट हो सकता है। इस देश के पास खुद की आर्मी नहीं है। एक ऐसा देश जहां पर सिर्फ चालीस फीसदी लोगों को ही वोट देने का अधिकार है। इसे कहा जाता है गरीबों का स्विट्जरलैंड। एक ऐसा देश जहां सिगरेट की स्मगलिंग करना परंपरा है। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं यूरोप में स्थित एक बेहद ही छोटे मगर खूबसूरत देश andorra के बारे में। आप में से बहुत से लोगों ने शायद andorra का नाम भी पहले कभी नहीं सुना होगा, लेकिन आपको बता दें कि इस देश में हर साल सत्तर से अस्सी लाख पर्यटक घूमने के लिए आते हैं। ये देश अपने विंटर स्पोर्ट्स जैसे स्कीइंग के लिए पूरी दुनिया में पॉपुलर है। और भी कई ऐसी बातें हैं जो इसे बेहद ही खास बनाती हैं। आज हम आपको andorra देश की सैर पर ले जाने वाले हैं। इस देश की संस्कृति और परंपरा के बारे में तो हम आपको बताएंगे ही, साथ ही कई ऐसे रोचक तथ्य भी बताएंगे जिन्हें सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। और andorra में कौन कौन सी जगह आप घूमने जा सकते हैं उसके बारे में आपको विस्तार से बताएंगे। अब बस वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहें। सबसे पहले बता दें कि यूरोप के साउथ वेस्ट में स्थित इस देश का ऑफिशियल नाम है the principality of Andorra. बता दें कि andorra को दुनिया के सबसे प्राचीन देशों में से एक माना जाता है। देश का क्षेत्रफल मात्र चार सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर है। andorra एक लैंडलॉक्ड कंट्री है। andorra दुनिया का सोलहवां और यूरोप का छठा सबसे छोटा देश है। ये देश स्पेन और फ्रांस के बीच में बसा हुआ है। इस देश की राजधानी है अंडोरा ला वेला, जो समुद्र तट से एक हज़ार तेईस मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। इसे पूरे यूरोप की सबसे ऊंची राजधानी होने का दर्जा भी प्राप्त है। andorra एक बेहद ही खूबसूरत देश है। यहाँ चारों तरफ आपको सिर्फ पहाड़ी पहाड़ नजर आएंगे। पहाड़ों के साथ झरने, झीलें, नदियां और मन मोह लेने वाले नज़ारे आपको मोहित करने के लिए काफी हैं। ये देश पायरेनीज पर्वत श्रृंखला के बीच में बसा हुआ है। इस छोटे से देश में ही छोटी बड़े मिलाकर कुल पैंसठ से ज्यादा चोटियां मौजूद हैं, जिन्हें फतेह करने के लिए यहाँ ट्रेकर्स भी आते हैं। andorra यूरोपियन यूनियन का सदस्य नहीं है, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर यूरो करेंसी ही चलते हैं। हालांकि ये संयुक्त राष्ट्र के मेंबर्स की सूची में आता है। इस देश की अपनी खुद की ओलंपिक टीम भी है। वो अलग बात है कि आज तक andorra ने एक भी पदक नहीं जीता है, लेकिन किसी भी मुकाबले को जीतने से ज्यादा उसमें भाग लेना ज्यादा अहम होता है और ये बात andorra के लोग अच्छी तरह समझते हैं। andorra हर साल अट्ठाईस अप्रैल को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है, क्योंकि इसी दिन इसे संयुक्त राष्ट्र के स्वतंत्र देशों में शामिल किया गया था और इसी साल यहाँ पर संसद की स्थापना हुई थी। andorra देश की ऑफिशियल लैंग्वेज है कैटलान। कैटलान के अलावा इस देश के लोग स्पेनिश और फ्रेंच भाषाएं सबसे ज्यादा बोलना पसंद करते हैं। andorra दुनिया का एकमात्र देश है जिसकी ऑफिशियल लैंग्वेज कैटलन है। लगभग चालीस प्रतिशत लोग यहाँ पर कैटलन लैंग्वेज का ही इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा पुर्तगाली और इंग्लिश का भी इस्तेमाल andorra में किया जाता है। लेकिन भले ही ये देश दुनिया के सबसे छोटे देशों के लिस्ट में शामिल हो, लेकिन इंटरनेशनल लिविंग इंडेक्स के अनुसार जीवन के स्तर और गुणवत्ता के मामले में andorra दुनिया में बारहवें नंबर पर आता है। यहाँ के लोग बहुत ही खुशहाल जीवन बिताते हैं।
andorra दुनिया के उन देशों में से एक है जहां की नागरिकता पाना बहुत मुश्किल है। इस देश की नागरिकता लेने के लिए आपको कम से कम बीस साल का इंतजार करना पड़ेगा। जी हाँ, इन बीस सालों के दौरान आपको या तो andorra में शिक्षा प्राप्त करनी होगी, कोई व्यापार या नौकरी करनी होगी, या फिर यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज की एक परीक्षा पास करनी होगी। उसके बाद ही आप इस देश के नागरिक बन सकते हैं। हालांकि यहाँ पर रहने के लिए कोई पाबंदी नहीं है। आप बिना वीज़ा के भी इस देश में जितने समय तक चाहें उतने समय तक रह सकते हैं। लेकिन अगर आपको इस देश की नागरिकता मिल जाती है तो आपकी अन्य देशों की नागरिकता समाप्त कर दी जाएगी। andorra देश अपनी वाइन और तंबाकू उत्पाद के लिए पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है। यहाँ पर सबसे अच्छी क्वालिटी का तंबाकू बनाया जाता है। हालांकि यहाँ से फ्रांस और स्पेन जैसे देशों में तंबाकू की तस्करी भी की जाती है। वैसे तो andorra का ज़्यादातर हिस्सा पहाड़ों से ही घिरा हुआ है और इसीलिए पूरे देश में सिर्फ दो प्रतिशत जगह पे ही खेती की जा सकती है। उनमें भी नब्बे परसेंट एरिया में सिर्फ तंबाकू का उत्पादन होता है। यूरोप के ज़्यादातर देशों में पब्लिक प्लेसेस पे तंबाकू या सिगरेट का सेवन बैंड है, लेकिन andorra देश में हर कोई खुलेआम सिगरेट पीता नजर आ जाएगा। अपने घरों से लेकर सड़कों तक हर किसी के हाथ में सिगरेट और सिगार नजर आएगी। इस देश में तंबाकू का इतना ज्यादा प्रचलन है कि यहाँ पर म्यूजियम फैब्रिका रियाग नाम का एक टोबैको म्यूजियम भी बना हुआ है, जहाँ आपको तंबाकू से जुड़ी तमाम जानकारियां मिलेंगे। यहाँ आपको पुराने जमाने में इस्तेमाल किए जाने वाले हैंडपंप से लेकर आज के आधुनिक इलेक्ट्रिक सिगरेट तक सब देखने को मिल जाएंगे। andorra को प्रिंसिपैलिटी यानी सह रियासत का दुनिया में एकमात्र देश है। यहाँ पर एक नहीं बल्कि दो दो प्रिंस हैं। फ्रांस के राष्ट्रपति और उर्गिल के बिशप को यहाँ का प्रिंस होने का दर्जा दिया जाता है। बता दें कि andorra के पास अपनी खुद की कोई सेना नहीं है। देश की सुरक्षा की जिम्मेदारी फ्रांस और स्पेन की है। वैसे andorra को सेना की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि andorra ने पिछले हजार सालों से कोई भी युद्ध नहीं लड़ा है। इसलिए इसे दुनिया के सबसे सुरक्षित देशों में से एक माना जाता है, जहां क्राइम रेट लगभग नौ के बराबर है। रिपोर्ट के मुताबिक साल भर में सौ से भी कम लोग अरेस्ट किए जाते हैं। चोरी, डकैती या मर्डर जैसे क्राइम्स के बारे में यहाँ कुछ सुनने को नहीं मिलता। जिन लोगों को गिरफ्तार किया जाता है उन्हें छोटे मोटे रूल्स तोड़ने के जुर्म में ही गिरफ्तार किया जाता है और जुर्माना लगाकर उन्हें छोड़ भी दिया जाता है। andorra में वैसे तो एक छोटी सी जेल है जो हाउस ऑफ the valleys में स्थित है, लेकिन अगर किसी व्यक्ति को andorra में तीन महीने से ज्यादा समय की जेल की सजा सुनाई जाती है तो उसके पास यह ऑप्शन होता है कि वो फ्रांस की जेल में रहना पसंद करेगा या स्पेन के। कैदियों को इतनी चॉइस शायद ही किसी और देश में मिलती होगी। क्या आपको पता है कि andorra में कोई नेशनल बैंक नहीं है? जी हाँ, सही सुना आपने। इसलिए अगर किसी को यहाँ लोन लेना होता है तो यहाँ के लोग प्राइवेट बैंक्स का सहारा लेते हैं। इतना ही नहीं, इस देश की तो अपनी करेंसी भी नहीं है। andorra एक टैक्स फ्री देश है और ज़्यादातर छोटे देशों में टैक्स फ्री वाला कल्चर ही देखने को मिलता है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग देश में घूमने आ सकें और निवेश कर सकें। दोस्तों, andorra की महिलाएं बहुत खूबसूरत होती हैं। एक बार अगर कोई इन महिलाओं को देख ले तो उसके पूरे शरीर में अलग ही चिंगारी दौड़ पड़ेगी। आपको एक बात और बता दें कि andorra की महिलाओं को आकर्षित करना काफ़ी आसान माना जाता है। दूसरे देश के युवा andorra की महिलाओं को ज़्यादा पसंद आते हैं। इस देश में वैसे तो प्रोस्टिट्यूशन इलीगल है, लेकिन फिर भी कुछ महिलाएं देह व्यापार के धंधे से जुड़े हुए हैं। खासतौर पर सैलानी यहाँ के महिलाओं की ओर आकर्षित होते हैं।
अंडोरा में सिर्फ चालीस प्रतिशत लोगों के पास ही वोट डालने का अधिकार है, क्योंकि इस देश में ज़्यादातर लोग दूसरे देशों से आकर बसे हुए हैं और उनके पास यहाँ की नागरिकता नहीं है, इसलिए वो वोट नहीं डाल सकते। अंडोरा में सबसे ज़्यादा रोमन कैथोलिक धर्म को मानने वाले लोग रहते हैं। लगभग अस्सी प्रतिशत लोग यहाँ कैथोलिक हैं। इसके अलावा कुछ संख्या मुसलमानों, यहूदियों और हिंदुओं की भी देखने को मिलती है। आपको जानकर खुशी होगी कि अंडोरा देश अपने शानदार शॉपिंग मार्केट्स के लिए भी काफ़ी प्रसिद्ध है। यहाँ पर आपको कई ऐसी दुकानें भी दिखेंगी जो भारतीयों द्वारा चलाई जा रही है। उन दुकानों की पहचान आप दुकान के बाहर बने ओम के सिंबल से कर सकते हैं, क्योंकि अंडोरा एक टैक्स फ्री नेशन है, इसलिए यहाँ पर शॉपिंग करना बहुत सस्ता माना जाता है। फ्रांस और स्पेन से भी लोग अक्सर शॉपिंग के लिए अंडोरा आते हैं। टूरिज्म इंडस्ट्री अंडोरा की अर्थव्यवस्था का सबसे प्रमुख हिस्सा है। देश की अस्सी प्रतिशत अर्थव्यवस्था टूरिज्म पर ही निर्भर करती है। हर साल सात से आठ मिलियन लोग अंडोरा देश घूमने के लिए आते हैं। अंडोरा की G D P three point two billion dollars है। वहीं यहाँ के लोगों की पर कैपिटा इनकम सैंतीस हजार डॉलर है। इस देश में गरीब लोगों की संख्या भी लगभग जीरो परसेंट है। इतना छोटा सा देश होने के बावजूद अंडोरा में शिक्षा को बहुत अहमियत दी जाती है और यही वजह है कि आज अंडोरा में हर व्यक्ति लिटरेट है। देश में लिटरेसी रेट लगभग हंड्रेड परसेंट है। पूरे देश में सिर्फ एक ही यूनिवर्सिटी है जहां सैकड़ों स्टूडेंट्स पढ़ते हैं। अंडोरा के एजुकेशन लॉ के तहत छह से सोलह साल की उम्र के बच्चों के लिए बेसिक एजुकेशन आवश्यक है। देश में सरकार द्वारा मिडिल क्लास तक शिक्षा मुफ्त में प्रदान की जाती है। अंडोरा में सरकार अपने नागरिकों को ये सुविधा देती है कि घर का पुरुष अपने परिवार की सुरक्षा के लिए अपने पास गन रख सकता है। जी हाँ, एकदम सही सुना आपने। अंडोरा में सी फूड काफ़ी ज़्यादा मात्रा में खाया जाता है। साथ ही पोक का इस्तेमाल भी कई डिशेज में किया जाता है। यहाँ के लोगों को घोंघे खाना भी काफ़ी पसंद है। अगर आप भी नॉनवेज के शौकीन हैं तो अंडोरा का खाना आपको ज़रूर पसंद आएगा। दुनिया की सबसे बड़ी साइकिल रेस अंडोरा में ही जाके ख़त्म होती है। इस रेस को टूर डी फ्रांस कहा जाता है। एक सौ इक्यानवे किलोमीटर लंबे इस दौड़ का आयोजन पंद्रह हिस्सों में होता है, जो पोर्ट एनव्रिला से शुरू होकर अंडोरा की राजधानी में जाकर खत्म होते हैं। लाइफ एक्सपेक्टेंसी के मामले में अंडोरा की गिनती दुनिया के टॉप टेन देशों में की जाती है। यहाँ पर लोग औसतन बयासी साल तक जीते हैं। तंबाकू का सेवन करने के बाद भी इतनी लंबी उम्र तक जीना वाकई कमाल है। शायद अंडोरा के लोग सोचते होंगे कि तंबाकू सेहत के लिए अच्छा है और यही उनकी लंबी उम्र का राज भी है। इतना विकसित देश होने के बावजूद अंडोरा में एक भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट नहीं है। पहाड़ों के बीच में बसा होने के कारण देश में रेलवे नेटवर्क भी नहीं है। अंडोरा तक पहुंचने के लिए पहले फ्रांस या स्पेन जाना पड़ता है और वहां से अंडोरा तक सड़क की सुविधा मौजूद है। साफ सुथरी सड़कें, खूबसूरत वादियां और दिलकश नज़ारों के बीच कुछ घंटों के भीतर ही आप फ्रांस या स्पेन से अंडोरा तक पहुंच सकते हैं। चलिए अब आपको अंडोरा में घूमने लायक सबसे प्रसिद्ध जगहों के बारे में बता देते हैं। अंडोरा की राजधानी के बारे में तो हम आपको बता ही चुके हैं। राजधानी अंडोरा ले वेला और एल्पास डे ला कासा जैसी जगहों पर आप जी भर के विंटर स्पोर्ट्स का आनंद ले सकते हैं।
स्कीइंग के लिए दोनों जगहें बेस्ट मानी जाती हैं। साथ ही यहाँ स्पीड स्कीइंग करने का भी ऑप्शन है, जिसमें एक पैराशूट या ग्लाइडर की मदद से आपको स्कीइंग कराई जाती है। इस देश में मड्रियो पेराफिता क्लेरर वैली नाम की जगह पर एक नेचुरल पार्क है। ये पार्क देश के नौ फीसदी हिस्से में बना हुआ है और पूरा पार्क यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आता है। साथ ही यहाँ के कई वैलीज पिकनिक के लिए काफ़ी फेमस हैं। अक्सर andorra के लोग छुट्टी के दिन अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने इन जगहों पे ही जाते हैं। लेक एंगोलास्टर्स andorra की एक खूबसूरत झील है। यहाँ पर केबल कार चलती है, जहाँ से आप साफ नीला पानी और सुंदर वादियों के नज़ारे देख सकते हैं और बोटिंग का आनंद भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। andorra में कैथोलिक क्रिश्चियंस बहुसंख्यक हैं और इसलिए यहाँ का चर्च भी अब टूरिस्ट डेस्टिनेशन बन गया है। Church of Santa Coloma de Andorra पूरे देश का सबसे पुराना चर्च है। इसका निर्माण आठवीं शताब्दी के दौरान कराया गया था। ये चर्च अपनी शानदार वास्तुकला के लिए भी जाना जाता है। साथ ही सेंट जॉन्स चर्च भी लोग बड़ी संख्या में आते हैं। तो दोस्तों, ये था खूबसूरत देश andorra. उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये एपिसोड पसंद आया होगा। हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आज की वीडियो में आपको andorra की कौन सी बात सबसे ज़्यादा अच्छी लगे। क्या आप कभी गए हो andorra, और गए हो तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, ये भी हमारे साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे फिर मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ।